कोश्चन में क्या है ABC ट्राइंगल ड्राउंटू ए सर्कम्सक्राइब पता ही है सर्कल के बाहर की ओर ट्राइंगल है टच करते हुए सर्कल को तो आप रेडियस 4 cm रेडियस 4 cm गिवन है सज एट सेगमेंट बीडी और डीसी जो बीडी और डीसी यह गिवन है तो हमको क्या करने का है साइट्ट्स एबी और आसी करने का है तो क्या करेंगे स्में कंस्ट्रक्शन करेंगे और जॉइन करना है यह पॉइंट को मार्क कर लिए यह ए फ ले लें ऑव और को दोरे लाइन से E और X से जॉइन कर लें फिर तीनों वर्टैक से भी जॉइन कर लें टॉटी लाइन से A से भी B से भी और C से भी जॉइन कर लें तो तो तीवन करकल पस पॉइंट है सर्कमिस्क्राइब हिसी इवच्वन विजवन अबीज़ी सर्कम स्क्राइब ए शर्कल को सर्कम स्क्राइब किया है और क्या गीवन अब को cd is equal to 6 cm और 3rd number bd is equal to 8 cm to find क्या find करने का है ac और ab क्यूंस्ट्रिक्शन जॉइन oe oe ob oc os अपको जॉइन कर लिए है तू इस पाइंट करना था सॉलीशन लेकिंगे सब्सक्राइब हुआ है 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 राइट यह रहां सब्सक्राइब आपने पढ़ा था हेरों सब्सक्राइब निकालेंगे है तो सबसे पहले हम हेरों सब्सक्राइब के लिए वर्काउट करते हैं तो सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब कंपान के लिए अगरते हैं हंपो अगरते हैं से जारा है और यह इस होगा तो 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 यह भी एट सेंटीमेटर होगा तो तो यह नेक्स हम क्या रहते हैं एक्स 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 इतना हो जाएगा यह भी एक्स होजाएगा ले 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 लेटे हैं हम यह आपर cd is equal to kis के आया cf is equal to 6 centimeter और ये लंगे लेंगे लेंगे लो अव एंगे फिर एसी ब्ला गिया यह आगिया BD BE आ गया है, BD is equal to BE is equal to 8 cm आ गया है, next हमने किया किया लेट, AE is equal to X cm, this implies that AE is equal to AF, AE is equal to X आ गया है, सबका रेजन सेम है, length of tangent from common point to circle, right, अब sides से ले लेते हैं, triangle की क्या क्या आ गया है, तो this implies that, AE is equal to कितना आ गया है, पहले साइड, X plus 8, AB, फिर BC कितना आ गया है, AE is equal to कितना गया, 8 plus 6, यानि 14 आ गया है, cm और AC, AC is equal to कितना आ गया है, X plus 6 cm, सबसे पहले हिरोन्स फॉर्मला, calculate करने के लिए हिरोन्स फॉर्मला से क्या करते है, S निकालते हैं, S क्या होते है, A plus B plus C upon 2, A plus B plus C यानि, ट्रेंगल की तीनो साइड का समय, यह है हमारे पास में, A क्या है, X plus 8 है, तो कि आगया, X plus 8, फिर plus, B कितना है, 14, plus, X plus 6, पूरे क्या पान में क्या आजाएगा, 2 हाजाएगा, this implies that, S is equal to कितना आजाएगा, X और X कितना हो जाएगा, 2X plus, 14 और 6, 20, 20 और 28 हो जाएगा, आजाएगा, तो कितना आगया, X plus 14, तो S आ चुका है हमारा, this implies that, S is equal to 14 cm, अब क्या आज करेंगे, पुड़ा एजी करने के दिए, S minus A, S minus B, और C अलब से निकाल लेते हैं, क्या, S minus A, कितना है, 14, minus A, कितना है, X plus 8, क्या है, X plus 8, तो यह क्या देगा, 14 minus X minus 8, पुच्छन में करेक्शन है, यह X plus 14, ऐसे X plus 14, से है, cm में, यहाँ पर भी क्या आने वाले, X plus 14 minus, X plus 14 minus, X minus 8, कितना जाए गई, X से X, कट अप हो जाएगा, 14 में से 8 minus होगे पाइगा, 6, राइट, फिर S minus 20, S minus 20, S कितना है, X, वही, X plus 14, माइनस, B पॉइंट क्या है, 14 है, ठीके, B खाली, 14 है, इसे कोल तो, यह तो, X ही आदेगा, फिर S minus C, कितना जाएगा, X plus 14 minus, X plus 6, तो, इसे को तो, क्या जाएगा, X plus 14 minus, X minus 6, X, यहाँ, X से X कठाप हो जाएगा, कितना आगे है, A का आगे, क्या होता है, ट्राइंगल का फॉर्म्मला, हेरोंस फॉर्म्मला से, एरिया, ट्राइंगल A, B, C, इसे कोल तो, अंडर रूट, S, S minus A, S minus B, S minus C, तो, इसे कोल तो, कितना जाएगा, अंडर रूट, S, कितना है, S, X plus 14, bracket close, फिर S minus A कितना आएगा, अब easy हो गया है, हाथ से, otherwise, यहाँ solve करना पड़ता हो, S minus A की जगह हम कितना रख सकते हैं, 6, into 6, into S minus B की जगह क्या रखना है, X, into S minus C की जगह रखना है, 8, या रेकर इस इंप्लाइज दे, अंडर रूट, 48, X, bracket में, X plus, 14, ठीक है, यह है, पुई equation दो नहीं लिया, आपने, एक पैटरन से अभी हमने, एरिया आप ट्रेंगल फाइंड किया है, अब दूसरे पैटरन से, अब एरिया प्रेंगल फाइंड करने हुआ ले हैं, ठीक है, यह इसको मैं अलग से लिए देता हम, बाकी रेस करना पड़ेगा, क्या आ चुगा है हमाई पास में, एरिया ट्रेंगल ABC, इस इक्वाज तू अंडर रूट, 48, X, bracket X, X, प्लस 14, ठीक है, इक्वेशन बहन निहाल लिए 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 लिए, बाकी को हज़ाना पड़ेगा, तो नेक्स जो है, रेडियस आँगो 4 cm गीवन है, यानि जो OD है हूं कितना है, 4 है, ऐसे, 4 cm है, और, 4 cm है, ठीक है, OD is equal to OE is equal to OF is equal to 4 cm गीवन, रेडियाई है, रेडियाई है उस सर्कल, यह कीवन हैं को, फर्दर हमको यह पता है, क्या OD perpendicular किसके होगा, BC के कॉमा, OE perpendicular, AB, और, OF, perpendicular AC, ठीक है यह थारे पर्पेंटिकुलर्स गीवन है हमको, ओके, ठीक है, एंगल, बेट्वेन, टेंजेंट और रेडियस, ऐसे भी लिख सकते हैं, यह रेडियस इस पर्पेंटिकुलर टू टेंजेंट, ऐसे भी राइट कर सकते हैं, तो अब क्या करने का हैं, इन ट्राइंगल, यह सीधा लिखते हैं, एरिया ब्रैकेट ट्राइंगल, A, O, B, क्या होगा, इस उकल टू, वन हाफ, इन्टू बेस, बेस क्या है, A, B, इन्टू हाइट क्या है, प्रपेंडिकुलर दिस्टैंस, O, E, इन्टू हाइट क्या है, इस उकल टू, वन हाफ, यह भी कितना है, X प्लस 8, इन्टू हाइट क्या है, 4, तो 2 से 4 कटब हो जाएगा, 2 टाइमस में, कितना जाएगा, 2X प्लस 16, 20 मिटर स्कूर, फिर ऐसे ही, एरिया ब्रैक्टिंगल B O C, इस उकल टू, 1हर्फ, इन्टू बेस, बेस क्या है, BC, इन्टू हाइट कितनी है, OD, इस उकल टू क्या जाने वाला है, 1हर्फ, इन्टू बेस, 14 होगा, इन्टू हाइट कितनी है, 2 से 4 कटभ हो जाएगा 2 x 2 x 28 cm2 then area triangle coa coa triangle कही देखिया होगा 1.5 into base base के है x plus 6 वो लिखने पहले formula base के है a c into o f write 1.5 into base a c write करें कितना है x plus 6 into 4 क्या देगाए 2 के अंदर multiply हो जाएगी 2 x plus 12 क्या रहने वाला है इरिया ट्राइंगल a b c is equal to area पूरे ट्राइंगल का एरिया क्या अब इन तीनों चोटी ट्राइंगल के एरिया को एड़ कर दीजी एरिया ट्राइंगल a o b plus area triangle boc plus area triangle c o e ट्राइंगल का एरिया वो लिखने का है क्या है इस इंप्लाइज देट एरिया ट्राइंगल a b c है या हमारे पास में क्या है 48 equation 1 से under root में x bracket x plus 14 is equal to individual triangles का area वो लिखने का है पहला क्या था 2x plus 16 plus दूसरे triangle का area क्या है था हमारा 28 plus तीसरे triangle का area क्या है था 2x plus 12 2x plus 12 यह area ऐसा हमारे तो क्या देगा है यह से under root 48 x bracket में x plus 14 is equal to इसे solve ड़लेते हैं 2x और 2x कितना हो देगा 4x plus इसको पूरा एट परजी तो कितना हो देगी 40 और 56 यह रहने वाला है 4 comma आ सकता है यहां पर इस इंप्लाइज एट क्या गया 48 x bracket में x plus 14 इस इंप्लाइज यहां से 4 comma ले लिया तो क्या देगा x plus 14 अब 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 रूट हताएंगे और दूसरे साथ इस्वैर करेंगे इस इंप्लाइज एट 48 x bracket में x plus 14 is equal to इस पूरे का whole square हो दाएगा 4 x plus 14 का whole square इस इंप्लाइज एड क्या आने वाला है 48 x और x plus 14 is equal to 4 4 times 16 हो जाएगा और x plus 14 ऐसे रहने लेते हैं whole square अब यह क्या है हमें whole square करके quadratic equation बनाके भी solve कर सकते हैं लेकिन क्यों तो उसमें 2 result आएगे प्लस में भी आ सकता है माइनस में भी आ सकता है लेकिन क्योंकि length आनी है तो तो 48 x इसको कितना बच गया 16 bracket x plus 14 ठीक है यह बच गया है हमारे पास में अब इसको आगे solve कर लेता है कि अब इसको डिवाइड कर देते हैं 16 को हमने लेकिस देज दिया 16 और यह क्या बचा एक्स प्लस 14 यहां पर हमारे कितना आ गया है 3x is equal to x plus 14 इस इंप्लाइज that 3x minus x is equal to 14 2x is equal to 14 x is equal to 14 x is equal to कितना आ गया 14 upon 2 7 cm आ गया है अब क्या निकालना था हमको ac ac is equal to क्या आएगा क्या था यही एक्स प्लस 6 था एक्स प्लस 6 यहनी 7 प्लस 6 13 cm और ab ab कितना था एक्स प्लस 8 7 प्लस 8 is equal to 15 cm ठीक है यह आंसर आ गया है इसरे से करके question को solve करने का था राइट एक किसा लेक्स किया प्रूव थैट अब कोजिट साइट उफ एक वाटृ लेटरल सबकमेस्क्राइबंगे सरकल सप्टेंट स्प्लिवेंट्री अंगल सब्टा सेंटर यानिके सब्सक्राइब करते वह को यह क्वाड्रलेटर आयारा जामको है बना है कि कि लेट इस पॉटलेटर इस A, B, C, D and the center of circle is O join this O A, O B, O C, O D right तो क्या करने का है एंपुल्स में गीवन A, B, C, D circumscribed A circle to prove जो ये center है इस पर जो ये opposite angles है ये और ये सब्लिमेंटरी, सब्लिमेंटरी का मतलब क्या होगा 90 सम है A, O B plus angle C, O D is equal to 180 degree ये हमको prove करना है दूसरा angle A, O D plus angles B, O C ये भी 180 degree है ये हमको prove करने का है पहले construction करना भरेगा जो tangents है सरकर को जाट टस कर रहे हैं हमां point ले जाएं P, Q, R, S और इसको center से हम joint कर लेए टॉटी line से center से joint कर लिए अब क्या करेंगे जितने भी angles आ रहे हैं perpendicular ने जो angle separate किये है इसको naming कर लिए A, O, B क्या angle 1 फिर P, O, B, angle 2 इसी तरह से 3, 4, 5, 6, 7, and 8 फिर एंगल समय मार्क कर लिए है जोइन O, P, O, Q, O, R, O, S यह ने जोइन किया क्या करने वाले हैं triangles को congruent करेंगे और congruent करने के बाद में angles equal होगे इसे यह जो triangle है कौन सा A, O, P और कौन सा वाला लेने का है जैसे O, A है जो प्रेटिकूर टेंजेंट वाला पॉइंट है जिस पॉइंट से टेंजेंट लिए गया उसे circle को join किया है center को तो उसके left और right वाले triangle लेने का है जैसे A, O की left और right में triangle है कौन सा A, O, P and triangle A, O, S में क्या-क्या given है इंको A, O तो common है A, O is equal to A, O common पे O, P और O, S भी equal है Radia, A, O, Circle फिर A, P और A, S यह भी equal है A, P और A, S क्यों equal है length of tangent from common point दूसर कर दूसर कर दूसर length of tangent from common point two circle ठीक है तो क्या जाएगे यहां से this implies that triangle A, O, P is congruent to triangle A, O, S कौंसा रूल लगा S, S, S congrence जब दोनों triangle congrence तो क्या हो जाएगा angle 1, 8 के इक्वाला जाएगा this implies that angle 1 is equal to angle 8 equation 1 region C, P, C, T और इसी तरह से यह one pair हमने ग्रूव किया ऐसे second pair, third pair and fourth pair सारे triangles congruent होंगे corresponding similarly करके तरहेंगे similarly क्या आएगा triangle कौंसा अब पहले A point से लिए था quadrilेटर का quadrilेटर के vertex है नो उससे याई रख सकते है दूसरा vertex यहाए quadrilेटर का B है तो इससे लेने वाले दो triangle है कौंसा B, O, P और B, O, Q triangle B, O, P is congruent to triangle B, O, Q right same reason जाएगा तो इसका जो दो angle से कौंसा 2 is equal to 3 आ गाएगा angle 2 is equal to angle 3 equation number आगे है 2 okay next triangle अब C point से दो triangle C से C, O, Q और C, O, R C, O, Q and C, O, R and ना करके ना congruent congruent to C, O, R क्या है कर दिस इंप्लाइज एट angle 4 is equal to angle 5 equation पर आगे 3 next triangle अब किस D point से दो triangle लेने हैं D, O, R और D, O, S triangle D, O, R congruent to triangle D, O, S इससे क्या जाएगा इस इंप्लाइज एट 6 is equal to 7 equation number 4 चिक है यह आ चुका है हमारे पास में हाँ जी तो अब यही सारे angle 1 से ले करके 8 तर angle 1 plus angle 2 plus angle 3 plus angle 4 plus 5 plus 6 plus 7 plus 8 इसे क्या होगा 360 degree reason complete angle अब equation wise इनको pairing कर लेता है साथ साथ में 1 किसके एकवल है 8 के एकवल है बन और 8 को एक साथ लिख लिए इससे हमें पता चलिका कि हम कर क्या रहे हैं 2 plus 3 को इससाथ लिख लिए फिर यह दुन हो गए फिर 4 और 5 को एक साथ लिख लिए और फिर 6 और 7 को एक साथ लिख लिए अब क्या करना है हमको जिन अपोजित अंगल को में इकवल रूप करने का है कौन से अपोजित अंगल हम पहले AOB और COD लेने वाले हैं चीक है यह वाला इस वाले अरिया का जो एंगल है एंगल 1 और 2 चाहिए हमको और यह यह चाहिए 5 और 6 यह तो यहां 1 और 2 को छेड़ना नहीं है और 5 और 6 को नहीं छेड़ना है बाकी की वाल्यों पुटाप करेंगे यह यह नहीं चाहिए हमको आपाइब तो चाहिए हमको और 6 भी चाहिए 7 और 8 दोनों नहीं चाहिए इनकी वैल्यू पुट अप करेंगे जो भी पर्टिकुलर वैल्यू है वो हम पुट अप करेंगे आपस पूट क्या हताना है एक हताना है एंगल 8 is equal to 8 की जगा क्या रखेंगे 1 आपस और 7 की जगा क्या रखेंगे 2 एंगल 3 is equal to एंगल 6 इन एक्वेशन 5 इस इक्वेशन 5 लास्ट ने अंडेस्टेंड तो क्या आ जाने मनला है यहां से हमारे पास में तो आने वाला है क्या बन की जगह पर क्या रख दिया हमने एट की जगह पर बन तो इच आ गया है एंगल 1 प्लस एंगल 1 एंगल 2 तो एसस रहा प्लस 3 की दगहा पर क्या रखा 3 की दगहा पर रखना है में 2 एंगल 2 होगे है प्लस 4 की दगहा पर क्या रखना है 5 प्लस एंगल 7 अटाना है 6 एसस रहेगा 7 की ज़िए पर क्या रखना है 6 ही रखना है इस इकल तो 360 डिगरी क्या आग है twice of angle 1 plus twice of angle 2 plus twice of angle 3 plus twice of angle 1,2,5 और 6 is equal to क्या आगया 360 डिगरी 2 कमन अजाएगा पूरे में से 2 कमन ले लिया तो क्या बचा angle 1 plus angle 2 plus angle 5 plus angle 6 is equal to 360 डिगरी 2 से डिवाइड तर देजे 180 आजाएगा और angle 1 plus 2 कौन सा angle है AOB है और 5 plus 6 क्या है COD तो angle AOB plus angle COD is equal to क्या आगया 2 को डिवाइड में बेजिया तो कितना आजाएगा 180 डिगरी तो फर्स्ट पार्ट पूरूब होगया है सिमिलर्ली करके second पार्ट टेक दीजे similarly कौन सा आगया BOC angle BOC plus angle OD is equal to 180 डिगरी तो इस तरह से करके question प्रूप कर सकते हैं important question है exam के लिए भी तो इसको अचे-थे प्रिपेयर करेएं झाल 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 झाल